जिन्हीं आसी ड्रग्स लेने हैं न इना सार्यां देनाल डोपामीन दा लेवल बाद जानदा है ते ब्रेन दे वेच आसी बार पार सानू ड्रग्स लेनियां पेंदी हैं so as to maintain आर डोपामीन लेवल जे डोपामीन लेवल नीचे जाएगा न सदे अंदर एक सिस्टम हों दा जिन्हों सिंपसाटिक सिस्टम केंदी है sympathetic system body दे वेची sympathetic system है कि पैरा sympathetic system है जदो भी डोपामीन लेवल नीचे जानगे न अंदर दा, body दे अंदर दा sympathetic system अओन हो देगा जदो sympathetic system on होएगा न ओ जड़ा बाडी दे वेट चे जो भी चीजां पैदा करेगा उन्हों असी विड्रॉल्स कहने है जड़ी साथी बाडी ब्रेन है ना उन्हों नहीं पता लगता है जदों भी डोपामीन लेवल नीचे आंदा है ना ते साथा सिंपथैटिक सिस्टम नूँ ए पता लगता है कि डोपामीन लेवल नीचे आ रहे है ते ओ समझ दा है कि होन मेरी जरूरत है ओ लाइफ सेव करन वास्ते पर मात्मावलों एक सिस्टम बने होया है जड़ा कि सिर्फ एमरजंसी चान होना चाहिए है बड़ जदो डोपामीन लेवल नीचे आन दा है ना मेरी जरूरत पहगी है ओ आन हो जाता है तो जदो सिंपथैटिक सिस्टम आन होन दा है तो फहर साथे अंदर सारे तरह अंद बिडरॉल जाते है इस अतलब है कि जड़ा बिडरॉल जाते है उ ड्रग्स तो करके नहीं आंदे, उ साथ ही sympathetic system दे on, हून करके आंदे है एक गलश तारना है कि आसी drugs करके साथ विड्राव्ल्वर आ रहे हैं विड्राव्ल्वर भिकॉज अफ दा sympathetic system which is a life saving symptom, which is a life saving system जिड़ा के परमातमां वोलों साथ ही बोडी जा साथे ब्रेन देवेच कायम है असी की कर देया तो अड़े विड्रॉल्स नू बचान वास्ते असी जदो डोपामीन लेवल कटना होंदा जदो तुसी ड्रग नहीं लेंदे असी ये सिंपेटेटिक सिस्टम नू आफ कर देने है असी सिंपेटेटिक सिस्टम नू कहने है तेरी जरूरत नहीं है ये सानू पता है असी आप ही डोपामीन लेवल नू लोड कर रहे हैं सो असी की कर देया है सिंपेटेटिक सिस्टम नू आफ कर देने है जदो असी सिंपेटेटिक सिस्टम नू आफ करता ना फिर तोरह अंदर withdrawals नहीं आणगे साठा यह mechanism है असी यह नहीं करते कि जो तो तोरह बॉडी दे symptoms आ रहे हैं किसे नो वाम्टिंग आ रहे हैं किसे नो डायरिया लगा होया किसे नो body cranes आ रहे हैं किसे नो body eggs हो रहे हैं असी symptomatic treatment नहीं कर दे जिड़ा के अक्सर ट्रीटमेंट कीता जानता है असी की कर देया the basic system जिड़ा sympathetic system है which is totally unaware of it उन्हों नहीं पता के मैं इस वेले on नहीं होना sympathetic system नहीं नहीं पता के मैंनों alcohol नहीं मिल रही जा मैंनों ड्रग नहीं मिल रही इस करके ये dopamine level कट गया sympathetic system दा काम है life बचानी पर क्योंके सानो dopamine लेंड दी एननी आदत पैजन दी है बारों के जदों असी dopamine बारों नहीं देंदे in case of alcohol and drugs ए sympathetic system अपना sympathy करदा ते ए आन हो जानदा so होन जिड़े असी तोड़े withdrawals ठीक कर रहे आए थे रखके जिड़ा असी acute detox कर दे है ओ पार्टियो ऑस्पिटल दे वेच under medical supervision असी sympathetic system नो आफ किता हुआ है जिड़ी अरेस्ट आफ्टियों प्रॉब्लम्स होन दी हैं जिमें के तोड़ी anxiety, तोड़ी depression हाँ जी बटे जब हम घर चले जाएंगे, अभी तो आपने बोला ना कि हमने ये system बन किया, off किया तो जब हम घर चले जाएंगे, साथ दिनों के बाहर चले तो पिर भी वो medicine होगी भी इसने कि जो इसको off ही रखे ये हम seven days का treatment इसलिए करते हैं कि seven days में sympathetic system को समझा जाती है कि उसने on नहीं होना है और dopamine levels को हम regulate कर लेती हैं कि इनको हमने बढ़ने नहीं देना है ठीक है, dopamine levels क्या बढ़ने से क्या होता है aggression आती है, गुसा आता है, तलकी आती है, violence आती है aggression इतनी violence आती है कि अगर एक इनसान की किसी भी help ना की जाए तो उसके withdrawals में वो किसी को भी खतम कर सकता है और अपने आपको भी खतम कर सकता है तो इसलिए हमने safety provide करने के लिए वैसे ये काम 72 hours में हो जाना चाहिए हमारा sympathetic system सिर्फ 72 hours के लिए on होता है लेकिन कईयों में इतना prolong हो जाता है कई drugs में जहां कई alcohol बहुत देर से ले रहे हूं तो उनको chronic cases में five to seven days लग सकते हैं इसलिए हमने अपने rehab से पहले ये एक situation बनाई हुई है एक medical supervision के अंडर एक situation बनाई है safety को बढ़ाने के लिए और patient की complaints को कम करने के लिए और अंडर medical supervision हम sympathetic system को off करती है कुछ लोग दुनिया में PP के अपने brain को इतना damage कर लेती है कि उनका sympathetic system on ही नहीं होता तो उसमें उनको withdrawals आते ही नहीं है लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उनको withdrawals नहीं आरे और उनकी disease कम है इसका मतलब ये है कि उनका अंदर का सारा system test नहीं हो गया है तो अभी इतना हारत खराब हो गई है कि withdrawals भी आने बंद हो गई है ये उससे भी आगे की state है तो withdrawals का आना और ये एक समद्स ये पता चलना चाहिए कि withdrawals आते इसलिए है क्योंकि हमारा अंदर का system एक healthy system है ये परमात्मा का बनायाव system है हमें emergency से निकालने के लिए लेकिन एतना तकलीफ दे है ये क्योंकि हमने अपने dopamine system को अपने brain को इस तरीके से use किया है कि ये life-threatening हो जाते है So withdrawals of the drugs and alcohol can be life-threatening if they are not medically supervised So sir, treatment में और recovery में जब seven days चले जाते हैं उसके बाद डोपामीन कम होता है हम skills use करते हमारे mood को better करने के लिए Like we can also go back to drugs Yes But we have to learn skills to stabilize the mood Yes Without even subsistence हमने आप कह रहे हो ना जी के डॉक साब के withdrawals ठीक हो जान मैं फिक कदी नहीं पियांगा देखो असी जड़ा है ते रखके program कर रहे हैं ना इस seven days दा program acute withdrawals हो तानू safely exit कराना है number one पर इस तो बाद की होएगा कि जो डोपामीन लेवल तोड़ा गिर जेगा ते तो अनू किसे तरह दा कोई चाह कोई excitement कोई मज़ा and depression can prevail and anxiety can prevail for long time तो असी फिर की कर देएं कि कुछ time लगदा सानू sub acute withdrawals नू ठीक करन लगएं यह जड़े sub acute withdrawals है यह असी अपने rehab दे विच ठीक कर देएं वो थे parasympathetic system नू आन कर देने है जे दे आज sympathetic system दे एक supervise आ जानता है and parasympathetic system जड़ा है यह फिर सानू एक out of depression out of anxiety एक अच्छा फील करना जिंदगी नू colorful देखना रंगीन जिंदगी देखनी दुबारा तो शुरू कर दे है जो दो उसी parasympathetic system नू आन कर दे है देखो दोना दे फाइदे है इनिशल मंथ में rehab में मेरे को anxiety बड़े होती है sub acute withdrawals आते है इसको बोलते हैं जी sub acute withdrawals जेड़े के seven days दे बाद भी चल दी है एदे विछ हुन्दा की है patient दा mood कदी ते top दे है ते कभी बिलकुल लो कदी ते patient अच्छा फील करता है कभी उनू खाली पन में सूसुन दा है ताह यह सी तानू कहने हैं कि detox is not a solution detox is only starting of a treatment एक start करनदा है क्योंके first gear है न जी और जे तुसी को के एत्थों लेके लो दे आने तक मैं सफर करना है ते मैं सारा first gear जी करना है first gear दे देखो it cannot तुसी अपनी willpower चलो आज तोड़ी बहुत willpower है I am happy, I am glad that तुसी अपनी मर्जी ना लाए तुसी अपना treatment कराना चौन दे हो right but it is just a first gear और first gear दे जेसी गड़ी चलावांगे ते किनी देर चे सारा the system the system जड़ा तैस ने ऐस होजेगा साथा it has to go into second gear it has to go into third gear then it has to take to the fourth gear इदा मतलब है पहला acute withdrawal जानगे फिर subacute withdrawal जानगे फिर chronic withdrawal जानगे obsessions असी किसे होगा चीज चिफास जानगे सानु कोई होल ख्याल आगे आसी हो चिस ट्रक हो जानगे ऐस तान यह चीजा आंदी है रहनी है but acute withdrawal जड़े है और 72 आज तो बाद likely to go down तो टॉक्ट सब हाँ जी आपको कुछ नहीं अच्छा लगता एबरेज लाइज लाइज पैंड के नहीं हुद यह सा विड्रॉल है नहीं देखो depends upon के तुसी willingness कि नहीं है यह तोड़ी denial चल रही है तोड़े withdrawal प्रलॉंग होनगे यह तुसी acceptance ते surrender चागे तोड़े withdrawal शॉर्ट हो जानगे I'm talking about subacute and chronic withdrawal यह तुसी अपने ते कम करना शुरू करता है और तुसी नमे स्किल्स सिखने शुरू करते है तोड़े withdrawal शॉर्ट हो जानगे तुसी लाइफ देवेच सौख्य होने शुरू हो जानगे तोड़े moods कंट्रोल चरें लग पेंगे तोड़े emotions under control आजानगे इरिस्पेक्टिव अफ देफेक्टों ने सबस्टेंस कोई भी लिया थे साथे बास थे important नहीं है कि तुसी हिरोन लई है ओपियम लई है ट्रैमर डॉल लई है जा अलकोल लई है साथे बास थे brain है और ब्रेन थे ओई सिस्टम कम करते है पामिशी अलकोल लो जे एक अलकोलिक ओपियम लएगा ओधे अंदर भी सेम विड्रॉल जानगे और सेम एफेक्ट्स आनगे जनरली लोग की शिफ्ट कर दे रहें दे है बटो शिफ्ट करनदा डिजास्टर ही हुनदा है खतम ही हुनदा है स्विड्रॉल तो विसिकाली थे और धीक्ली एथा सेम्पथाटिक सस्टम करेगा सेम्पथाटिक सिस्टम एक स्वाविक सामतिंग मिच वोक्स आट भी स्वावेर एक्स्रीम शोवप है नशप पियल् mm के देहल अच्या चे लिए शो म करते है स्टिक सिस्टेम है वा नगे या सब्स इसराडम समध करगे हैं टाइच कर써र के निक लोगाổくरुन वागां वोरी ब्हों दे इज वार 완전 करुपल रिया तुक टाइज वदे इंटर्स्टेम मुमत कर दी है कांस्ट्यूपेशन वद्धी है एंग्जाइटी करती है एंग्जाइटी सिस्टम है बचैनी है हार्ड रेट इंग्रीज करता है हार्ड इंग्रीज करता है कि आसे सिस्टम आप न था है। हाट रेट जादा एंग्रीज करता है जड़ है ना, that can be a disaster, मैं अक्सर देखे हैं पेशेंट्स नो, के ओवर सिडेट होके, ते एमर्जंसी बन जान दी है, जे ऐसी अनू होर सिडेट कर दी है, जे ऐसी कन्वेंशनल त्रीके ना, डॉक्ट सब ट्रीट करीए न, भी अंग्जाइटी नू ट्रीट करना वासते, डा प्रेस हो गया, इंसान स्टूपर चे चले गया, he can go into coma, and that can be a very fatal thing, so दिखो, तुसी एक वारी सिम्टमेटिक ट्रीटमेंट, किसे दा डायर्या लगजे, तो डायर्या नू ट्रीट करना वासते, तुसी आहम कन्वेंशनल ट्रीटमेंट करते हो, पर डायर्या दा इथे ट्र I have seen so many people losing their life because of stupor and coma, and stupor ते बेच जा के patient फिर coma ना जाए, it is very difficult to handle, so मैं कही वरी patients नूए कहना, के जे तोड़ी full days dose देन तो बाद भी patient नहीं सौन रहा, जा patient restless है, it is better के थोड़ी जे restless रहे, क्योंके उनूए याद नहीं रहा ना कुछ भी, but दुसी ए ना सोचो के patient नूए असी बिल्कुल स्वा के रखिये, it is not important, sometimes it is not important, असी चौभी कंटे patient नूँ, अच्ताली कंटे patient नूँ नहीं सौना चाओं दे, क्योंके उस टूपर कौमाच ना जाए, पर करते हैं तो उन्दा है कि शान्त हो जे, पहला step ते सर, तुसी कारता साथे को लागे, ठीक है, उन्साथी team हैगी है, जेड़ी ठीक होई है, जेड़ी ठीक होई है, जेड़ी मदद करेगी, ठीक है, ठीक है, तो कुछ तौनू, हाँ जी हाँ जी, तुसी जिस्टन कोगे, बस मेरी मेडिसन चलायो, तुसी अपनी मेडिसन ना लेओ, आपनी नी लओंगे, ठीक है, कोई काली मैघ तो देना, and we'll make it possible, तुसी मैने एक प्रोमिस कीता है, कि जिए मेरे विड्रॉल ठीक हो जानगे, फिर मैं कदी नी पीआँ जालो ठीक, गुद, गुद. सिको ठेर्पी आ, ये सब भी, बेटर एफेक्स है, क्योंकि ये वोग भी करते हैं, और ये अडिक्टिव भी इसमे कुछ नहीं है. बिटे, we are tuned के हम short term focus रखते हैं एक देखो, micro addiction होसी है जिसको बोलते हैं short term focus अगर हमने सारा अपना दियान सिर्फ जुगाड पे और short term focus पे ही रखना है के अभी होंदा वेला ते कटो ना, होंदा वेला कटो It is not the way of life असी कोई भी ऐखुजय काम ना करिये जेड़ा सिरफ time being सानु solution देवे We should go for long lasting solutions Long lasting solution है गया है stress management एक skill असी सिखाने हैं जेरी कहने है stress management So, जे असी short term focus रखांगे ते असी stress management नहीं सिखांगे असी सिरफ कोई ना कोई alternative medication लेलांगे अच्छा हो medicine की होएगा कि जे साटा brain defect ऐस तरा दा है उदे वेच tolerance डोयल्प होजेगी जे तुसी आज एक tablet खा रहे हो कल नो तो नो चार tablet चाही दिया होंगे फिर कल चार खा रहे हो फिर परसों 16 चाही दिया होंगे फिर ultimately की होएगा You will be grabbed into it तो नो पता है कि दुनिया दे वेच disaster अलकोल नो भी ज़ादा डाइजीपाम अडिक्शन दा है बेंजोडाइजीपीन अडिक्शन is much more dangerous than के अलकोल अडिक्शन क्योंके बेंजोडाइजीपीन एन्नी छोटी जी एक blister pack गुलाबी गोली निकल दी है You feel it so tempted ते ओ तुसी रख लेंदे वो तुसी बार-बार यूज कर दे ओधनाल की उन्दा के तौटी stress tolerance डी हो कट भी जाना दी है तो फिर क्या होता है कि अगर आपको next time मैंने fight करना है तो आप डॉक्टर को बोलो के भी मुझे ये counseling में जाना है psychotherapy में जाना है मुझे ये alternative medicines नहीं लेनी है तो ये बहुत important है क्योंकि अगर ये सारी जो medicines है center nervous system depressant है तो जिनियावी तुसी lorazipalm, elprosolam जिनियावी medicines तुसी sleep वास्ते यूज कर रहे हो ये रात नो किसे वेले भी तौटी respiration नो depress कर सक दिये जो जे तुसी combination की ते बन गया के alcohol एक पास से लही हुई है नाल तुसी lorazipalm लह लही जा एक पास से तुसी opium लही है नाल तुसी lorazipalm लह लही ये सारी है center nervous system depressant है and there are so many casualties रात लोग की शौंदे स्वेरे उठ दे नहीं है it is just because of that के ये ये तुसी the major tranquilizers इसे major tranquilizers use कर दे है minor नहीं use कर दे तुसी कजी देख्या होएगा जैसानों कोई नींदी problem कवे तो इसे अजे प्रेफर कर दे है major tranquilizers तो लोग की पता की कैने असी Google कीता medicine ते anti psychotic है मैं कहा जी नहीं anti psychotic नहीं ये dopaminergic blocker है तो असी प्रैफर कर देजिये हैं कि तानों डूपामिन ब्लॉक कर देए ना कि असी माइनर ट्रॉइजर जन्या दुनिया दे विज फटैलिटीज जन्या डेथ सुन दिया है यह सारिया माइनर ट्रॉइजर करके हो ते हैं अच्छा फिर हम आपको ये भी बता देते हैं आज, कि हम छोटे minor tranquilizer को छुड़ाने के लिए आपको major tranquilizer देते हैं, ताकि आपके minor tranquilizers आपके brain के उपर effect ना हो, undercover होता है ना, undercover agent, तो हमने major tranquilizers को undercover agent रखा हुआ है, कि अगर major tranquilizers के साथ आपको minor tranquilizer देंगे न, तो जब मर्जी उसको cut-off कर लेंगे, फिर आपको withdrawals नहीं आएंगे, और आपको उसकी habit formation नहीं होएगी, ये एक बड़ी जबरदा science है, it's a very interesting science, आप तो हमसे पूछो, हम तो कह रहे हैं कि कह तरपी करो, counseling में time लगाओ, हर week में एक अफ़ता रखो, एक counseling session ज़रूर अटेंड करो, सारी counseling session अटेंड करो, आपकी stress tolerance बड़ेगी, ये आपने जो question पूछा है न, ये बिल्कुल ठीक बात है, मेरे पास आज कोई आई है न, हमने डाइजी पाम छोड़नी है, डॉराइजी पाम छोड़नी है, कोई admit नहीं होता, अलकुल के लिए हो जाते हैं, हिर्वन के लिए हो जाते हैं, और जो ज़्यादा dangerous चीज़ है, वो minor tranquilizers है, कि जो चार alprix खा रहे हैं, लॉराइजी पाम खा रहे हैं, साउन वास्ते, जहां कोई होड मेडिसन यूज़ का रहे हैं, यह मच मोर डेंजरेस है, असी अंडर दा कवर ओफ एंटी जड़ी हैंना, major tranquilizers, minor tranquilizers नूँ cut off करा देने हैं, not इकदाम नहीं, क्योंको यह side effects बड़े fatal है, और सब तो fatal जड़ा side effect है, ओ एपिलेप्टिक fits है, कि जदो आसी यह बांद करते हैं, एक person नूँ, किसे भी इंसान नूँ, fits पढ़ने शुरू हो सकते हैं, जब यह fits पढ़ने शुरू होते हैं, हार एक fit के साथ, हार एक epileptic fit के साथ, जहां यह जो medicine जब use करते हैं, एक तो इनका होता ना, एक दम से acute center nervous system depression, एक इनका effect होता है, कि long lasting center nervous system deterioration, तो कई बार ऐसी बात आ जाती है, कि 5 साल, 10 साल बंदा use करता रहता है, तो उसके बाद उसका center nervous system के cell खराब होने शुरू हो जाती है, तो उसके बाद क्या होता है, कि उसको fits कभी भी आने शुरू हो जाती है, उसके fits कभी भी आने शुरू हो जाती है, इसका मतलब है कि उसका जो barrier है ना, fit रोकने वाला, वो weak पड़ गया है, एक barrier होता है, जैसे बंद होता है ना, ये हमारे electric crunch को रोक के रखता है, तो अगर हम medicines लेंगे, तो आप suppose करो कि एक इनसान benzodiazepine ले रहा है, और उसको कोई heart की problem हो गई, तो उसको admit हो गया heart institute में, उसका अब operate होना है, जो उसको stunt डलने है, तो डॉक्टर ने कहना है कि ये तो medicines हम दे नहीं सकते हैं, क्योंकि center nervous system depressant है, तो वो medicine बंद कर दी, तो operation हुआ, operation के बाद उसको continuous status epilepticus में चले गया, तो उसको 20 fit पड़ गे, तो उसकी जो fatality है, is not because of the heart problems, but because of what medication he was taking earlier. ये तो यही है, naturally बचे, naturally. क्यों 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 ये डूसरी medicine, alternate medicines, डे लेते हैं, जैसे हम जैसे लोग वो होते हैं, जो एक plane flying पे भूख पढ़के बोलते हैं, कि हम plane चड़ा सकते हैं, better than someone who has a lot of experience. So, you know, this thought, this process जो भी सारा होते हैं, इसमें we have this grandiose feeling, we have that I am, I can do a lot, I am a genius, तो ये I think मेरे में भी था, तो इसलिए I think this is very important to understand. जितना मेजर ट्रंकलाइजर से डरते हैं न, वो उतनी ज़्यादा सेफ हैं, जितना माइने ट्रंकलाइजर को बड़ा, मतलब एक अकसर हाँ, मैंने देखा हैं कि, मैंने देखा तो नहीं हैं लैसे, लेडीज, किटीज में, ये बड़ा अराम से कोई बात हो जाए न, तो एक ब्लिस्टर पैक निकलता है, उसमें से एक गोली निकलती है, वो गोली, आज कल टेबलेट्स न, सब लिंगोल आनी शुरू हो गया, आपको पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती, तो आप, हाँ, मौस्ट डिजॉल्विंग है, तो उसमें फ्लेवर डाला होता है, हमें बता के जाते हैं, इसमें ये चैरी फ्लेवर है, इसमें ये पिप्रामेंट फ्लेवर है, तो आपको ऐसे महसूस होता है, कि ये बहुत बढ़िया चीज है, तो ये नहीं मतलब एक डेस्ट्री है, जो इस चीज को इनांस करती है, लेकिन अगर आप किसी मतलब प्रफेशनल के अंडर ट्रीटमेंट हो ना, तो आपको कभी भी उसको माइनर ट्रंकलाइजर की जुरूरत पड़ेगी ना, तो वो अंडर टा कवर आफ मेजर ट्रंकलाइजर आपको दीगा, ताकि आप पे वो साइड इफेक्ट ना आए, ये सारे सर हेलो पेरिडॉल, क्लोड प्रामजीन, रेस्पेरिडॉल, क्लोजीपीन, जितने भी हमारे मेजर, जिनसे लोग डरते हैं, तो इसके साइड इफेक्ट हैंना सर, ये साइड इफेक्ट बड़े है, ये तो ऐसे ही साइड इफेक्ट हैं, जैसे अलकॉल की हैं, जाह किसी और बड़ी ड्रग के होते हैं, उनके भी विट्रॉल हो रहे हैं, उनके बिट्रॉल ज्यादा सीरियस है, ऐस कंपेर तो अलकॉल, इनके बिट्रॉल ज्यादा सीरियस होएगी, जी, वैसे सर, ये अब जो, कि अभी भी अंडर्स्टान नहीं है तो अभी अभी अधिन को ना वाप पर तो डॉक्टर मंदीब जोएं इसेड आपकी स्पीक्ट सुनी थी कि डॉक्टर में अडिक्शन ज्यादा क्यों गोड़ने हैं डॉक्टर्स को अडिक्शन ने पहले पात तो है कि उसको लगता है कि ये तो मेरे करकी मूली है मतलब गर की मुर्गी है गर की मुर्गी दाल बराबर होती है न तो आप अपना आपको एक इतनी प्रिजेंटेशन इतनी अच्छी होती है जब ये medical rep आते हैं तो आपको बड़ा lure करके ये देखो डॉक्ट सब हमने ये बनाई है ये बहुत मड़ी है ये एक second में हो जाएगी आपको anxiety दूर हो जाएगी आपकी depression दूर हो जाएगी आपको need एक second में आ जाएगी तो डॉक्टर सोचती है कि ये तो मेरे घर की मतलब मुर्गी है तो ये तो मैं जब मर्जी खा सकता हूँ तो फिर डॉक्टर के पाथ कभी न कभी कोई मुश्कल overwhelming को experience हो जाए तो easy availability है उसका हाथ जाता है तो वो एक दम से वो आ जाती है और डॉक्टर कहता है चलो ठीक है यह काम तो बन गया तो डॉक्टर्स आर much more vulnerable than normal public is किसी normal public किसी ने कोई गोली खानी होना तो थोड़ा डर लगता है डॉक्टर को डर नहीं लगता है डॉक्टर को पता होता है इसके साथ क्या होने अलकूल क्यों जाता है इस एजली अवैलेबल सोचली एक्सेप्टबल इस बाद ना पाइलेट मैं ना मैं वैसे देवारे डॉक्टर साब काफी सोचे क्योंकि मेरे अपने क्लास वेलो बड़े एदिछ फसे होए है एंड मैं देखता है कि हार बैच दे विच्छ जह साथे 150 स्टूइंट सुन्दे सीगे ते 10 तो 20 जड़े पेशेंट साथे क्लास फेलो अलकूल चल जान दे सीगे उदा एक वटा कारण हो सकता है कि ड़ेड़े ऐसी पंच साल मेडिकल कॉलेज जाने है न वो ते बहुत जादा ही एक रवाज है कि तुसी फर्स्ट प्रोफेशन, सेकंड प्रोफेशन, हार सैलिबरेशन, हार जगा ते एक अलकूल इस सो मच सरफड ते बच्चे अनू हो जान दा के असी न होन बहुत जादा मेनत करके ते एक स्टेटस ते पहुंच गया, असी मेडिकल स्टुएंट बढ़ गया, होना असी डॉक्टर ते बढ़ी जाना है यह ते कोई रोक नहीं सकता, सानू, डॉक्टर ना बढ़न तो तो दे आर वेरी प्रोण तो डू इट हम पहले बड़े बच्चे को रोकेंगे ना, फिर आपके छोटे बच्चों यह हमारे पास नहीं एक प्रोग्राम है, आप बताएं जी कि हमारे पास एक प्रोग्राम है, जो बच्चों के लिए पी है जैसे सर ने कहा हम बड़े बच्चे से स्टार्ट करते हैं, तो सर ने अल्डर कावर एजेंस की बात करें, आप कमांडोस जो हमें चाहिए इस ट्रीमेंट में बड़ा गंसा कोशन पूच रहा हूं, आप कम देते हैं? नहीं, मैं नहीं लेता है, फ्रैंकली, मेरे कोई लुकाने वाली बात नहीं है, लेकिन जिस चीज के बारे में, मैं इतना, मतलब, बलीव करता हूं ना, मैं वही बात कर सकता हूं, तो मेरी बात में बजन भी इसलिए है क्यों को मैं नहीं लेता है और जो आपनी कुछना है, वो भी सवरांस कर सकते हैं, कि इनके भी बच्चे, they are studying, and you know, इनने पहले भी प्रता है, how they manage it. मेरे बच्चे, मैं डड़ी दे क्लास फैलो तो लेके, अपने क्लास फैलो तक थे, अपने जूनियर्स तक ना ट्रीट का रहे हैं एंड यू कांट इमेजन के मेरकुल हार वेले अट लीस्ट वेले 10 टैन डॉक्टर्स होंगे जिन अदम अल्कोल दा ट्रीटमेंट का रहे हैं अट लीस्ट अद मैंनों इन्वेरिबली कॉल भी कल रहती भी कॉल आई है के हो डॉक्टर सब ने आना है एंड अनदर दॉक्टर्स अर कमिंग एंड सो में डॉक्टर्स अर दियर तिन ते उत्थी है गे है शायद हर्मिटेट है